नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त आपका होस्ट आर के और आप देख रहे हैं आर के Trading. दोस्तों आज तारीख है अट्ठाईस सितंबर दो हज़ार उन्नीस और यहां पर फिर से एक POSITIONAL STOCKS आप लोगों के सामने आया हूं जिसका नाम है AJANTAPHARMA. AJANTAPHARMA का ये डेली का चार्ट है दोस्तों। एक एक करके एनालिसिस करेंगे, डेली के चार्ट पे भी एनालिसिस करेंगे और वीकली के चार्ट पे भी एनालिसिस करेंगे। AJANTAPHARMA को देखेंगे किस लेवल पे हमारे पास बाइंग या सेलिंग की अपॉर्चुनिटी बनती है। वीडियो अगर पसंद आए दोस्तों जरूर लाइक कीजिएगा। इसके पहले मैंने एक मणप्पुरम फाइनेंस का वीडियो डाला है दोस्तों, आप उसे भी देखें, कंप्लीट देखें, बहुत सारी चीज़ें आपको समझ में आएगी, क्लियर हो जाएगी आपका कॉन्सेप्ट। तो उसी कंडीशन पे मैंने AJANTAPHARMA को भी सेलेक्ट किया हुआ है। सबसे पहले डेली का चार्ट देखते हैं हम लोग, ठीक है। डेली के चार्ट पे क्या है, AJANTAPHARMA अगर आप देखें तो एक प्राइस चैनल में ट्रेड कर रहा है AJANTAPHARMA. बिल्कुल पहले तो इसने देखिए कितना ज़बरदस्त तरीके से एक रेजिस्टेंस को फेस किया। मैं पहले आपको वो रेजिस्टेंस लेवल दिखा रहा हूँ, ठीक है। कंटिन्यू स्टॉक इस रेजिस्टेंस लेवल यानी ग्यारह सौ के नीचे ट्रेड कर रहा है, ग्यारह सौ के नीचे, ग्यारह सौ के नीचे ट्रेड कर रहा है, यानी ग्यारह सौ जो है ग्यारह सौ इसका एक इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस लेवल हमें यहाँ पे शो कर रहा है। ये हो गया। अब हम लोग इसका जरा डेली का चार्ट को और ऑब्जर्व करने की कोशिश करते हैं। देखिए स्टॉक को ध्यान से अगर आप देखेंगे तो AJANTAPHARMA बिल्कुल एक प्राइस चैनल को ट्रेड कर रहा है, ठीक है। प्राइस चैनल के अंदर आप कंप्लीट देखें, एक आध कैंडल मिस आउट होती है, बाहर जाती है, उसे इग्नोर करें और उसके बाद आप इस प्राइस चैनल को देखें यहाँ से कि स्टॉक कंटिन्यू इस प्राइस चैनल के अंदर ट्रेड करता है। प्राइस चैनल के अपर बैंड को टच करता है, फिर लोअर बैंड पे आता है, लोअर को टच करता है, फिर अपर को जाता है, फिर लोअर, फिर अपर, फिर लोअर, फिर अपर, फिर लोअर। ये एक पैटर्न ट्रेड करता हुआ कंटिन्यू चला जा रहा है, है ना। पहले अपर को टेस्ट किया, लोअर के पास आया, लोअर को टेस्ट किया, अपर को गया, अपर लोअर, इस तरह से ये प्राइस चैनल में ट्रेड करता हुआ कंटिन्यू चला जा रहा है। अभी फिलहाल अभी फिलहाल क्या हुआ है, लास्ट टाइम थर्सडे को क्या हुआ, AJANTAPHARMA अपने इसी प्राइस चैनल के लोअर बैंड पे आया हुआ था, जो मैंने आपको थ्री स्टार वीडियो में दिया था, लोअर बैंड पे आया हुआ था। यहाँ से देखिए इसने एक बाउंस बैक लिया, जैसा कि एक्सपेक्ट था। इस लोअर बैंड के बाद वापस से स्टॉक्स अपर बैंड में जाने की कोशिश करेगा। तो अब ये स्टॉक धीरे धीरे अपर बैंड की तरफ जा रहा है, यानी कि डेली के चार्ट पे AJANTAPHARMA प्राइस चैनल के अंदर सस्टेन कर रहा है, ट्रेड कर रहा है अपर और लो। पर हमें डेली में फिलहाल अभी इसको चेक नहीं करेंगे बाय साइड के लिए। डेली में मैं इसको ज़्यादातर सेल साइड के लिए देख पा रहा हूँ, डेली पर मैं सेल साइड के लिए देख पा रहा हूँ। तो पहले मैं इसका सेल की चीज़ें बताऊंगा कि अगर हमें डेली के चार्ट पर, अगर AJANTAPHARMA daily के चार्ट पर नीचे की साइड में ब्रेक करेगा तो किस लेवल पे सेल करना है हम लोगों को, क्या स्टॉप लॉस है, क्या टारगेट। तो देखिए नीचे की साइड में ये लोअर बैंड को बार बार टेस्ट कर रहा है, ठीक है। अभी हालांकि अपर बैंड थोड़ा ऊपर है, अपर बैंड के पास जाने में इसको थोड़ा टाइम है, तो लोअर बैंड के पास ये आने की कोशिश कर कर रहा है और यहीं से ये बाउंस बैक किया है। अगर अजंता फार्मा अगर अजंता फार्मा नीचे की साइड में नीचे एक हज़ार पंद्रह को क्लोजिंग बेसिस पे ब्रेक कर देता है, कहने का मतलब एक हज़ार पंद्रह को ब्रेक करता है नीचे की साइड में और क्लोज भी हो जाता है एक सौ पंद्रह के नीचे, एक सौ पंद्रह, बारह, तेरह है ना, उसके नीचे क्लोज हो जाता है, तो वहाँ पे एक सेल की अपॉर्चुनिटी बनती है जिसको कि आप सेल का पोजीशन बना सकते हैं। उसको फिर सेल में आप डिलीवरी ले सकते हैं। और सेल में कैसे डिलीवरी लेते हैं, कैश में तो कभी होता नहीं, वो जब भी होगा वो फ्यूचर में होगा अजंता फार्मा। तो सेल के साइड में एक डिलीवरी बनेगी लेकिन एक हज़ार पंद्रह के नीचे, उसके पहले नहीं। तो मैं यहाँ पे सेल का एक पोजीशन लिखूँ, फिर बाय का भी बताऊंगा कि बाय कहाँ पे लेना है। अभी हम पहले सेल देखते हैं। तो बाय के लिए क्यों करना है, सेल के लिए क्यों करना है, क्योंकि इस प्राइस चैनल को ये बार बार टेस्ट करा है लोअर साइड में और हो सकता है इसको एक ब्रेकडाउन दे सके यहाँ पे अजंता फार्मा। तो इस चीज़ को हम लोग यहाँ पे ध्यान रखेंगे। एक मिनट दोस्तों, तो अजंता फार्मा यहाँ पे सेल कर देते हैं हम लोग एक हज़ार पंद्रह के नीचे, सेल बिलो मैं यहाँ पे लिखना चाहूँगा, सेल बिलो एक हज़ार पंद्रह, one zero one five, one zero one five के नीचे हमको सेल का पोजीशन अजंता फार्मा में बनाना है, ठीक है। इसको जूम कर देता हूँ और उस कंडीशन में जो हमारा स्टॉप लॉस लगेगा, सेल के कंडीशन में जो हमारा स्टॉप लॉस लगेगा अजंता फार्मा में, वो हमें लगेगा यहाँ पे एक हज़ार चालीस का, यानी वन जीरो फोर जीरो का स्टॉप लॉस हम लोग यहाँ पे लगाएंगे, one zero four zero. Stop loss की बात करूँ, ये सेल का स्टॉप लॉस है जी दोस्तों, one zero four zero. Cash के चार्ट पर याद रखिए, कैश के चार्ट पर अगर ये इस लेवल को ब्रेक करता है, ठीक है, तो फ्यूचर में जो भी प्राइस उस वक्त चल रहा हो आप वहां पे पोजीशन बना सकते हैं, लेकिन अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से सलाह मशवरा करके, डिस्क्लेमर हमेशा याद रखें, कोई भी पर्सनल बाइंग या सेलिंग की सलाह बिल्कुल भी नहीं है। तो अगर कैश के चार्ट पे ये एक हज़ार पंद्रह को नीचे की तरफ क्लोजिंग बेसिस पे ब्रेक करता है तो वहाँ पे फ्यूचर में जो भी प्राइस चल रहा होगा उस प्राइस पे हम पोजीशन बना सकते हैं सेल साइड में। स्टॉप लॉस एक हज़ार चालीस का लगाएंगे और ये डिलीवरी है, पोजिशनल है, शॉर्ट टर्म के लिए है। टारगेट जो होगा इसमें दो टारगेट होगा, नीचे की साइड में दो टारगेट आपको दूंगा मैं यहाँ पे। सबसे पहला टारगेट जो होगा टारगेट वन, फिर बाय साइड भी दिखाऊंगा कि बाय करना है तो कहाँ पे करना है, लेकिन पहले मैं सेल का करता हूँ। टारगेट वन नाइन एट्टी का होगा, नौ सौ अस्सी रुपये का एक टारगेट होगा आपको अजंता फार्मा में सेल साइड में, याद रखिएगा सेल साइड में अगर ये क्लोजिंग बेसिस पे ब्रेक करता है तो। और टारगेट टू जो होगा वो होगा हमारा नाइन फिफ्टी का, यानी कि नौ सौ पचास रुपये का। इस चीज़ को ध्यान में रखिए। पोजीशन कहाँ बनाएंगे, एक हज़ार पंद्रह के नीचे अगर ये क्लोज करता है तीन से सवा तीन बजे तक, तो हमें इसे डिलीवरी सेल साइड में लेके जा सकते हैं। स्टॉप लॉस एक हज़ार चालीस का लगाएंगे और टारगेट नौ सौ अस्सी का पहला होगा, दूसरा टारगेट नौ सौ पचास का होगा। ये डेली के चार्ट पे इस तरह की चीज़ें मुझे दिखाई दे रहा है इस प्राइस चैनल के वजह से। अब हम लोग इसको बाय साइड के लिए देखते हैं कि अगर ये सेल में नहीं गया, हमें बाय साइड में अगर पोजीशन बनाना हो तो कहाँ बनाना है। जरा अब मैं इसको वीकली के चार्ट पे कन्वर्ट करता हूँ दोस्तों, जरा ध्यान से देखें, मैं इसको वीकली के चार्ट पे कन्वर्ट करता हूँ। आप अगर इसको वीकली के चार्ट पे देखेंगे तो ज़बरदस्त तरीके से मैंने यहाँ ड्रॉ करके रखे हैं, पहले से ड्रॉ करके रखा हुआ है। आप देखिए ज़बरदस्त तरीके से स्टॉक एक ट्रेंड लाइन का रेजिस्टेंस ले रहा है और ये रेजिस्टेंस कब से ले रहा है, पूरा सितंबर मंथ से, है ना, सितंबर दो हज़ार अठारह से इस ट्रेंड लाइन का रेजिस्टेंस ले रहा है। जैसा कि यहाँ पे आप देख रहे हैं डेट नीचे सितंबर दो हज़ार अठारह से कंप्लीट एक साल से इस ट्रेंड लाइन का रेजिस्टेंस ले रहा है। मैं यहाँ पे मार्क करके मैंने रखा है, इस ट्रेंड लाइन को ये कभी ब्रेक ही नहीं कर पाया। फाइनली दो बार इस मंथ में, यानी दो हज़ार उन्नीस के सितंबर मंथ में दो बार इस ट्रेंड लाइन को इसने टेस्ट किया है, एक बार फिर दूसरा बार टेस्ट किया है, उसके पास में जाके ये क्लोज भी कर रहा है। और ये कप विथ हैंडल पैटर्न बना रहा है। कौन सा पैटर्न बना रहा है दोस्तों? Cup with handle pattern. इस पैटर्न को ध्यान में रखिए, ये कप विथ हैंडल पैटर्न बना रहा है, साथ में एक रेजिस्टेंस भी यहाँ से ले रहा है, ये एक रेजिस्टेंस यहाँ से ये ले रहा है। तो कप विथ हैंडल पैटर्न बना रहा है एक रेजिस्टेंस के साथ। देखिए ये रेजिस्टेंस फेस कर रहा है बार बार। यहाँ पे भी अगर मैं इसको दिखाऊं हैंडल का जो रेजिस्टेंस है, और साथ ही यहाँ पे भी कप का जो है रेजिस्टेंस है, इसको ये फेस भी कर रहा है हॉरिजॉन्टल लाइन के हिसाब से और ट्रेंड लाइन के हिसाब से वीकली चार्ट पर काफ़ी ज़्यादा रेजिस्टेंस है। फाइनली दो बार टेस्ट किया और उसके पास में ये कप विथ हैंडल पैटर्न बनाते हुए क्लोज कर रहा है। तो अब हमें बाय अगर बनाना है तो इसको कप विथ हैंडल पैटर्न बना, मैं इसको बाय साइड में देख रहा हूँ वीकली के चार्ट पर, मैं इसको बाय साइड के लिए देख पा रहा हूँ। तो बाय कहाँ पे करेंगे हम लोग, इसको बाय कहाँ पे करेंगे, इस चीज़ को मैं यहाँ पे मेंशन कर देता हूँ। पहले मैं आपको मूविंग एवरेजेस और सारे इंडिकेटर भी दिखा देता हूँ। देखिए एम ए सी डी और आर एस आई की बात करते हैं हम लोग, तो एम ए सी डी डाइवर्स हो चुका है, सिग्नल लाइन से क्रॉस ओवर करके डाइवर्स कर रहा है, और आर एस आई भी लगभग सिक्स फिफ्टी फाइव के पास में ट्रेड कर रहा है। उसके बाद अगर और भी मूविंग एवरेज की बात करें वीकली के चार्ट पे, ये सारे वीकली चार्ट पे, तो नाइन डे के एक्सपोनेंशियल मूविंग के एवरेज ऊपर ट्रेड कर रहा है, ट्वेंटी सिक्स डे के एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज के ऊपर ट्रेड कर रहा है, फिफ्टी डे के एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज के ऊपर ट्रेड कर रहा है, और ये जो येलो लाइन है वो है हंड्रेड डे का एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज, जिसको कि अगर लॉजिकल बात करूं तो टारगेट फिर हमारा ग्यारह सौ चौंतीस अगला होगा। लेकिन पोजीशन कहां बनाएंगे इस बात को पहले हम लोग क्लियर करते हैं कि एक हज़ार चौंतीस का टारगेट होगा, कोई बात नहीं, वो लॉजिकल टारगेट, क्योंकि हंड्रेड डे का एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज है वहाँ पे, तो आप लॉजिकल टारगेट एक हज़ार चौंतीस नेक्स्ट हो सकता है। लेकिन सॉरी ग्यारह सौ चौंतीस, मैं एक हज़ार चौंतीस बोल रहा हूँ, ग्यारह सौ चौंतीस का लॉजिकल टारगेट होगा ग्यारह सौ चौंतीस का, एक हज़ार एक सौ चौंतीस का। लेकिन कहाँ पे पोजीशन बनाएंगे सबसे पहले हम लोग उस बात को देखेंगे।
वापस आते हैं वीकली चार्ट पर। चलिए, अगर ये स्टॉक ग्यारह सौ के ऊपर, अगर ये स्टॉक बाय का condition, buy above closing basis, on closing basis, याद रखिए हमेशा क्लोजिंग, स्टॉप लॉस भी लगाएंगे क्लोजिंग बेसिस पे, यानी कि जो प्राइस मैं दूंगा स्टॉप लॉस का उसके नीचे अगर वो स्टॉक क्लोज करता है तो ही एग्जिट करेंगे, अदरवाइज एग्जिट नहीं करेंगे। हो सकता है वो टच करे इंट्राडे में वापस ऊपर चला जाए तो वो फिर फॉल्स हो जाएगा, फिर हमें वहाँ पे एग्जिट नहीं करना है, हमें उस प्राइस के नीचे क्लोज होना है। और एबव बाय एबव तब करेंगे जब उस प्राइस के ऊपर वो क्लोज करेगा तभी। तो बाय करेंगे जब ये ग्यारह सौ के ऊपर ट्रेड करेगा, ग्यारह सौ के ऊपर क्लोज करेगा AJANTAPHARMA, याद रखिए वन वन डबल जीरो के ऊपर यानी इलेवन हंड्रेड के ऊपर अगर वो क्लोज करता है तो हम इसमें पोजीशन बनाएंगे बाय साइड में AJANTAPHARMA में। इस कंडीशन में ग्यारह सौ के ऊपर जब हम पोजीशन बना लेंगे तो इस कंडीशन में जो हमारा स्टॉप लॉस लगेगा वो भी क्लोजिंग बेसिस पे स्टॉप लॉस होगा, और वो बाय साइड का जो क्लोजिंग बेसिस होगा वो हमारा होगा stop loss one zero seven zero, यानी एक हज़ार सत्तर का तीस पॉइंट का स्टॉप लॉस है। यहाँ से कितने पॉइंट का स्टॉप लॉस है, मात्र थर्टी पॉइंट का, तीस पॉइंट का स्टॉप लॉस है। और अब बात करते हैं टारगेट, तो टारगेट मैं आपको इसमें दो टारगेट दूंगा। टारगेट वन जो होगा वो होगा वन टू डबल जीरो का, यानी कि बारह सौ रुपये का, सौ पॉइंट का टारगेट होगा लमसम, सौ पॉइंट का टारगेट होगा वीकली चार्ट पर। और जो सेकेंड टारगेट होगा वो होगा वन थ्री डबल जीरो, यानी कि तेरह सौ का, one three double zero target two, one three double zero का दूसरा टारगेट होगा। और ये सॉरी वन थ्री हाँ वन थ्री डबल जीरो का ये दूसरा टारगेट होगा। टारगेट वन कितना होगा बारह सौ का, और टारगेट टू कितना होगा तेरह सौ का। बाय पोजीशन कब बनाएंगे, जब ये ग्यारह सौ के ऊपर ट्रेड करेगा। क्यों बनाएंगे, क्योंकि वीकली के चार्ट पे ये सितंबर दो हज़ार अठारह से इस ट्रेंड लाइन का रेजिस्टेंस ले रहा है, उसको ये बार बार टेस्ट कर रहा है। अगर इसको ऊपर ब्रेकआउट करता है, जो कि ग्यारह सौ का एक रेजिस्टेंस लेवल आ रहा है, कब विथ हैंडल पैटर्न का भी, साथ में इस हॉरिजॉन्टल रेजिस्टेंस लाइन का भी, वो ग्यारह सौ को रेजिस्टेंस ले रहा है। अगर उसको ब्रेक करता है क्लोजिंग बेसिस पे तो पोजीशन बन सकता है विथ लॉजिक, है ना। तो ये मेरा दोस्तों स्विंग Trading के लिए, शॉर्ट टर्म के लिए ये स्टॉक रहा दूसरा स्टॉक। पहला मैंने मन्नापुरम फाइनेंस दिया, आप उसको देखिए, और दूसरा मैं AJANTAPHARMA के लेकर आया हूँ, आपके सामने लेकर आया हूँ। अगर पसंद आती है दोस्तों वीडियो एनालिसिस तो जरूर लाइक कीजिए, कमेंट सेक्शन में मुझे बताइए कि आपको कैसा लगता है मेरा ये सेक्शन चैनल। मिलते हैं दोस्तों अब हम लोग नेक्स्ट वीडियो में। कोई सुझाव हो वो सुझाव भी दे सकते हैं, आपका सुझाव पे मैं अमल करने की पूरी कोशिश करूंगा। तो अगर वीडियो एनालिसिस पसंद आती है तो लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब कीजिए दोस्तों। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।